जय हिंद मेरे प्यारे भाइयों, आज की वीडियो में मैं आपको दोस्तों चार जानकारी देना चाहता हूं और दो जानकारी आपसे लेना चाहता हूं। दोस्तों आज मैं आपको देखो कल 10 अक्टूबर है और दो जगह सेंटर भर्ती शुरू होने वाली है, एक तो Arty centre hyderabad में और एक दोस्तों बीजी सेंटर रुड़की में। और उसी के साथ दोस्तों जो तीसरी जानकारी है वो है दोस्तों आपको काफ़ी भाइयों को परेशानी हो रही है amc centre में आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया पर आपके पास अभी तक कोई रिप्लाई नहीं आया है। और दोस्तों चौथी जानकारी ये है कि काफ़ी भाई अब ये पूछ रहे हैं कि भाई जो एग्जाम होगा वो ऑनलाइन होगा। तो भाई मैं इस चार जो टॉपिक के ऊपर आपसे बात करने वाला हूं और आपसे कुछ जानकारी भी लेने चाह लेना चाहता हूं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है जो भाई चैनल पर नया पहली बार वीडियो देख रहा है तो दोस्तों आपके सामने हमारा चैनल शो रहा है, पहले तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ऑल पर सेट कर देना। आपको इंडियन आर्मी से जुड़ी हर कोई जानकारी मिलती रहेगी हमारे चैनल पर। जितने भी आपके सेंटर हैं उनकी जानकारी और उनके सेंटर की जो भर्ती आती है और सेंटर में किस हिसाब से भर्ती चलती है वो हम आपको बताते रहते हैं। और जो भी कोई भी अपडेट बदलता आता रहता है इंडियन आर्मी में वो भी हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं, आपको बताते रहते हैं। तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहला जो मैं आपको पॉइंट क्लियर कर देता हूं भाई, देखो Arty centre में जिन भाइयों ने अपने रजिस्ट्रेशन कर दिए हैं और काफ़ी भाइयों के पास रिप्लाई आ चुका है और काफ़ी भाइयों के पास नहीं आया है। इसी के बीच दोस्तों मैंने भी अपना रजिस्ट्रेशन किया था। स्क्रीन पे आप ये देख सकते हैं मेरे पास जो बैक रिप्लाई आया है, ठीक है, वो इस हिसाब से आया है और काफ़ी भाइयों के पास भी आ चुका है, ठीक है। तो जिन भाइयों के पास अभी तक कोई भी रिप्लाई नहीं आया तो भाई देखो अभी आप पेशेंस रखें, अभी भर्ती आपको पता है 1 नवंबर से शुरू होने वाली है, 5 नवंबर तक चलेगी, ठीक है। अभी क्या है कि भर्ती से 7 दिन पहले भी बच्चों के पास यानी कि मैसेज या उनके नंबर पर कॉल लेटर भेजे जाते हैं, ठीक है। तो अभी आप पेशेंस रखें, आपके पास आ जाएगा, ठीक है। और जिन भाइयों ने जैसे कि मान लो किसी के उनचास परसेंट नंबर है तो भाई उनके पास इस हिसाब से जो मेल आ रिप्लाई आ रहा है कि आपके 50% से नंबर कम है तो आप एलिजिबल नहीं हो, ठीक है, इस हिसाब से रिप्लाई आ रहे हैं। और दूसरी जानकारी दोस्तों ये है कि देखो आप सभी को पता होगा कि अब क्या है कि आने वाले भविष्य में अभी जो ये भर्ती चल चल रही है इनका एग्जाम तो जैसे पहले होता था वैसे ही होगा, ठीक है। अब जो क्या हो सकता है कि 2023 में या अग्निवीर 2 की जो भर्तियां होंगी या थ्री की अग्निवीर 3 की जो भर्तियां होंगी उनमें क्या होगा कि अब आपका ऑनलाइन पेपर होगा, पहले पहले ऑनलाइन पेपर होगा, उसके बाद आपका physical fitness test, physical measurement test, ठीक है, फिर डॉक्यूमेंट, फिर मेडिकल, फिर उसके बाद दोस्तों आपका सिलेक्शन पक्का है इस हिसाब से, ठीक है। इसके ऊपर हम आपको बहुत जल्दी वीडियो देने वाले हैं अच्छे तरीका से, ठीक है। और दो जानकारी मैं आपसे ये लेना चाहता हूँ, दो मैंने आपको बता दी, ठीक है। जो भाई Arty centre hyderabad में जा रहा है और जो भाई बीजी सेंटर रुड़की में जा रहा है, उन भाइयों से रिक्वेस्ट है कि वो हमारे साथ ज़रूर वीडियो शेयर करें, ग्रुप में डालें, टेलीग्राम पर डालें, ठीक है। आपको हमारा नंबर भी है आप पे, जो हमारा व्हाट्सअप ग्रुप है, ठीक है।
तो आप उस पर पूरी जो जानकारी हमें व्हाट्सएप के माध्यम से शेयर करें, वीडियो बना कर दें कि भाई मैं सेंटर में हूँ, आप इस हिसाब से, जैसे कि मैं सेंटर में आया हूँ और मैं यहाँ से हूँ और इस हिसाब से भर्ती होने वाले इतने बच्चे हैं, तो क्योंकि हम जब आप हमें वो जानकारी दोगे तो हम बच्चों के साथ शेयर करेंगे, जिनसे पता चलेगा, क्योंकि जिनकी भर्ती है राज्यों वाले बच्चों की, ठीक है, और नेक्स्ट डे फिर और भाई आएंगे तो उनको पता चल जाएगा कि इस हिसाब से भर्ती चल रही है, इतने का बैच बन रहा है, ठीक है। और जो भाई आरटी हैदराबाद में जा रहा है, जो भाई बीजी सेंटर रुड़की में जा रहा, तो हमारे साथ ज़रूर वीडियो शेयर करें, हमारे साथ वीडियो यानी कि हमको बता दे कि इस हिसाब से भर्ती चल रही है, क्योंकि हम बच्चों को बता सकें, ठीक है, जिससे और भाई आएंगे, आप जैसे आएंगे उनको पता चल जाएगा यार भर्ती इस हिसाब से हो रही है, तो मैं आपसे इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है। तो आज की जानकारी ये यानी कि चार थी, ठीक है। तो बीजी सेंटर रुड़की में और हैदराबाद में कोई भी जा रहा हो तो ज़रूर वीडियो शेयर करें। और अभी तक जिनके पास कोई भी रिप्लाई नहीं आया AMC centre से, तो अभी आप भाई धैर्य रखें, पेशेंस रखें, आ जाएगा। और आगे भविष्य में जो आपके एग्जाम है वो ऑनलाइन लिए जाएंगे, इसके ऊपर उन्होंने विचार प्रकट किया। पर यह है कि भाई जब ऐसे इन्होंने टीओडी के ऊपर विचार प्रकट किया था तो वो टीओडी इन्होंने लागू कर दी, तो ऐसे भाई ऑनलाइन पेपर आपके होंगे और ये भी हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो ही जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये जानकारी थी, आप चैनल के साथ जुड़े रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं आपको आर्मी से रिलेटेड कोई भी जो जानकारी निकल के आती रहती है फेस वीडियो के माध्यम से आपको बताता रहता हूँ, तो आपसे इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है। अपना छोटा भाई या बड़ा भाई समझ के जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद।